Preview.
दक्षिणी पूर्व जिले के थाना कालकाजी की टीम ने एक आरोपी नवीन सिंह के साथ एक नाबालिग को गिरफ्तार किया है। उनकी गिरफ्तारी के साथ उनके पास से एक देसी पिस्तौल, अपराध में प्रयुक्त एक मोटरसाइकिल और घटना के समय उनके द्वारा पहने गए कपड़े बरामद हुए हैं। सत्ताईस नवंबर को दोपहर लगभग डेढ़ बजे थाना कालकाजी में एक पीसीआर कॉल मिली, जिसमें दो अज्ञात बाइक सवार लड़कों को विशाल डेंटल क्लिनिक कालकाजी के डॉक्टर विवेक अग्रवाल पर गोली मार दी थी। थाना कालकाजी की टीम घटनास्थल पर पहुंची और डॉक्टर विवेक अग्रवाल से मुलाकात की, जिन्होंने कहा कि दोपहर लगभग डेढ़ बजे हेलमेट पहने एक लड़का उनके क्लिनिक में घुस गया और बिना चेतावनी के पिस्तौल से गोली चला दी, लेकिन पीड़ित किसी तरह बच गया क्योंकि उसने रजिस्टर को अपने सीने के पास रखा और गोली उसमें फंस गई। इसके बाद लड़के ने अपनी पिस्टल फिर से लोड करने की कोशिश की, लेकिन वह अटक गई। लड़का तुरंत क्लिनिक से बाहर भाग गया और बाइक पर अपने साथी के साथ बैठकर भाग गया। अपराध की गंभीरता को भांपते हुए इंस्पेक्टर बलबीर सिंह एसएचओ कालकाजी और inspector Mukesh Baliyan law and order के नेतृत्व में ASI Vinod Kumar, SI Mukesh Kumar, SI Manudev, ASI Praveen, प्रधान सिपाही अशोक, सिपाही आनंद, सिपाही वीरेंद्र, महिला सिपाही मीना और सिपाही मनीष की एक समर्पित टीम को प्रदीप कुमार एसीपी कालकाजी की देखरेख में आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए गठन किया। सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से उन दोनों आरोपियों को पहचाना गया। सीसीटीवी में उनकी नंबर प्लेट देख उनको पकड़ा गया और उसके बाद पूछताछ के दौरान आरोपी नवीन सिंह ने अपराध में अपनी संलिप्तता कबूल की और खुलासा किया कि उसकी दो बहनें क्लिनिक में काम कर रही थीं और उसकी बहन ने पीड़ित के क्लिनिक में भी काम कर रखा था। डॉक्टर आरोपी नवीन के बीच कुछ पैसों को लेकर विवाद हो गया था। एक दिन आरोपी नवीन को पता चला कि डॉक्टर का उसकी छोटी बहन के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है। इस बात को लेकर डॉक्टर आरोपी के बीच तीखी नोकझोंक हुई। आरोपी ने अपमानित महसूस किया और डॉक्टर से बदला लेने का संकल्प लिया, जिसके बाद उस पूरी घटना को उसने अंजाम दिया।